नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए शैलेश मटियानी जी की कहानी ghar ghirhasti। दोस्तों, मैंने बार-बार एक ही बात बोली है अपने वीडियोस में कि मैं अलग-अलग लेखकों की जितनी भी कहानियाँ डालती हूँ या उपन्यास, सबको एक सीरीज़ में प्लेलिस्ट में डालती हूँ। आप चाहें तो जो भी उपन्यास सुन, अ, पढ़े या सुनना चाहते हैं तो वो प्लेलिस्ट में देखिए। ये नहीं है कि अगर आप भाग आठ सुन रहे हैं और उसके बाद आप पूछते हैं कि सारा चीज़ मेरा ख़राब हो गया, मैंने आधा घंटा ख़राब कर दिया, तो जब तक आप प्लेलिस्ट नहीं देखेंगे तो कैसे पता चलेगा। सारा आकाश, बार बार मैं बोल रही हूँ, सारा आकाश प्लेलिस्ट में है। प्लेलिस्ट का लिंक मैं आई बटन में दे देती हूँ। जिस भी लेखक की कहानियाँ सुनना चाहते हैं, लेखक वाइज, राइटर वाइज आपका मैंने प्लेलिस्ट में सेव कर रखा है, जिसका लिंक मैं आई बटन ऊपर, वीडियो के ऊपर जो आई बटन है उसमें दे देती हूँ, और नहीं तो नीचे भी प्लेलिस्ट में रहता है, अगर आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो प्लीज़ अगर किसी भी राइटर की आप कहानी सुनना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट देखिए, और उपन्यास को अगर आपको सीरीज़ वाइज सुनना है तो भी देखिए। और सारा आकाश के सात आठ पार्ट मैंने ऑलरेडी पहले सारांश पढ़ा था, जो छः, पाँच या छः पार्ट्स में था, part one, part two, part three, part four करके डाला हुआ है। उसके बाद उसके क्वेश्चन आंसर डाले हुए हैं, और उसके बाद चरित्र चित्रण अलग वीडियो है। जब आपने फुल उपन्यास की डिमांड की तब मैं आज जो है पूरा नॉवल आपके लिए पढ़ रही हूँ, पर वो भी पार्ट बाय पार्ट। तो अगर आपको पार्ट बाय पार्ट खोजना है तो आप यूट्यूब में मत खोजिए। अगर आपको मेरे ही वीडियो खोजने हैं, यूट्यूब पे खोजेंगे तो ऑब्वियसली मिल जाएगा, पर अगर मेरे वीडियो ही सुनने हैं तो प्लेलिस्ट देखिए। प्लेलिस्ट में अगर सारा आकाश टाइप करेंगे तो भी मिल जाएगा, नहीं तो आई बटन में लिंक दिया जाता है और नीचे भी मैं लिंक देती हूँ। इसके बावजूद भी अगर आपको नहीं मिलता है तो आप KATHA MANTHAN dot blogspot dot com पर जाइए, वहाँ भी सारा आकाश है, वहाँ पर भी आपको वीडियो की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। फिर भी मैं कोशिश करूँगी, क्योंकि मैं हर वीडियो को प्लेलिस्ट के साथ जोड़ देती हूँ, तो इस वजह से आपको मिल जाएगा। फिर भी प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ मेरे को लिखिएगा, मैं फिर से आपको एक बार बता दूंगी कि प्लेलिस्ट में कैसे जाते हैं। Thank you. तो आज हम अपनी कहानी शुरू करते हैं, ghar ghirhasti। उम्र तो पकी हुई फसल जैसी चीज होती है, साल दर साल कटती चली जाती है। होते करते परितिमा काकी को भी यह चतुरावस्था आ गई। यह भादों का हीला गीला महीना चल रहा है।
और उसके बाद असौज आ जाएगा। उधर खेती में धान की बालियों में पीली रंगत आएगी और इधर प्रतिमा चाची तिरसठी पूरी करके चौसठी में पहुंच जाएगी। सिर पर अब पति की छाया नहीं, लेकिन भार तो पूरे कुटुंब का है। लोग कहते हैं चौमास के बाद नीर और पचास के बाद नारी में ताकत नहीं रहती, मगर प्रतिमा ने साठी पारस पार करके भी हाथ पांव का बल नहीं खोया। खुली जमीन पर फैली कद्दू की झब्बरदार बेल जैसा भरपूर कुटुंब, घर, खेत, वन और गौ बछिया तक का कारोबार, मगर सारे गांव वालों के मुख से प्रतिमा चाची के हाथ पांव की बरकत के लिए वचन निकलते रहे कि करने को तो किसानों ने कारोबार कामकाज सभी करते हैं, मगर प्रतिमा चाची के हाथों में एक अलग ही तेजी और बरकत है। गांव भर में सबसे फैला फूला कारोबार ठहरा, मगर मजाल कि कभी जरा सी अटक पड़ जाए। जैसा बल हाथ पांव वैसी ही मिठास सरस्वती में। प्रतिमा चाची के बताए काम को ना उसकी अपनी बहुओं के मुंह से क्या निकलता, अड़ोस पड़ोस की औरतों के मुख में भी यही होता कि इसमें तकलीफ की कौन सी बात है सासू, आप जैसी सतनारी के मुख से जरा सा हुक्म हमारे लिए निकल ही गया तो उसे पूरा करना तो हमारा फर्ज होता है कि नहीं। प्रतिमा चाची ने जिसके सिर पर हाथ रख के मुख में मिश्री का कूजा जैसे फोड़ दिया। बहू जैसी लाश तूने मेरे मुख के वचनों की रख दी, ऐसी तो कोई अपनी सगी सास की भी नहीं रख सकती। मेरी लाडली हजारों जैसी फले, बेर जैसी फल जाए तेरी गृहस्थी। तो काम करने वाली काम का काम निपटा गई और जाते समय मेहनताना मांगने की जगह पैरों पर हाथ अलग से रख गई कि सासू हमें तो तुम्हारा आशीर्वाद चाहिए बस। मिठास में तो अब भी कोई कमी नहीं, बल्कि गुड़ पुराना पड़ता गया तो और गुणकारी सिद्ध हो रहा है। मगर पिछले तिरसठे बरस प्रथमी संवत्सर में कुंडली में लगी शनि महाराज की चौकी ने ऐसा चक्कर खिलाया कि टीले पर से पांव फिसला तो फिर डोली में ही घर पहुंची। कहाँ हाथ पांव में, शरीर के अंग अंग में ठंडे पानी की सी मछली जैसी तेजी थी, कहाँ ठौर ठौर लगी चोटों ने लाचार कर दिया। अब दूर के खेतों में जाना तो दूर की बात ठहरी, घर के समीप के खेतों में ही जाना कठिन हो गया। प्रतिमा चाची के हाथ पांव का बल घटा, मगर कारोबार तो घटने की जगह और बढ़ गया। चार बेटों में से छोटे सूरज सिंह को जाने क्या तरंग उठी, पलटन में भर्ती हो गया। उसने बड़ा, उससे बड़ा देवी सिंह पहले से ही दुकानदारी में लगा हुआ था। तीसरा सोवन सिंह सहकारी स्टोर के काम में लग गया। यही तो सोच हुआ होगा कि सिर्फ खेतों से घर की माली हालत ठोस नहीं रहेगी। परिवार बढ़ रहा है तो कपड़े लत्ते वगैरह के बाहरी खर्चे भी बढ़ते चले जा रहे हैं। सिर्फ चौथा सबसे जेठा श्यामा सिंह घर पर रह गया। तीन जोड़ी बैलों की हल्की मूठें हाथ में लेने वाला एक मगर चाची का जस काम आता रहा। कभी दो जोड़ी बैलों को हाँक अड़ोस पड़ोस के लोगों ने ही लगा दी और कभी प्रतिमा चाची के एहसानमंद रिश्तेदार आकर मदद दे गए।
मर्दों के हाथ का काम तो यूं संभल गया, मगर पिछले दिनों औरतों के हाथ का काम कुछ ढीला पड़ गया। बड़ा कुटुंब, देवरानी जेठानियों में कभी कभार तू तू मैं मैं हो जाती। दूसरे अपने हाथ पांव को आराम देना सभी को अच्छा लगता है बड़े कुटुंब में कि मैं एक थोड़े ही हूँ काम करने वाली, एक का आलस दूसरे को लगता है। मझली बहू देवकी ने एक दिन अपने पैरों का मैल निकालने के बाद वन जाने से इनकार कर दिया कि खोदते खोदते मेरी कमर एकदम थक गई, अब वन जाकर घास काटना मेरे बस का नहीं। कुछ दिन बाद छोटी बहू पार्वती ने भी अपनी सब छोटी जिठानी भगवती के साथ खेतों में पहुंचकर धान निराने की जगह पीपल की छाया में बैठकर आराम करना शुरू कर दिया। एक हमको ही हाय तौबा मचाकर अपने हाथ पांव का नारायण तेल निकाल के क्या करना। इधर चौमास की घर भंडार में ठौर खाली नहीं रहने वाली फसल पककर तैयार हो गई। प्रतिमा काकी की अनुभवी आंखों को चारों बहुओं के ढीले पड़े हुए हाथ पांव दूर से ही दिखाई दे रहे। सबसे बड़ी मोती माँ रसोई के काम में ही सारा समय गुजार देती। देवकी को इधर नई संतान हुई थी, वह उसको दूध पिलाते पिलाते खुद भी एक नींद निकाल लेती। दोनों छोटी बहुओं में से एक का चौथा दूसरी का पांचवा महीना चल रहा था। खैर इतने कम महीनों में काम करते कोई कठिनाई तो आती नहीं, मगर इन दोनों का जोड़ा अभी से छाया में हाथ पांव पसारने में सुख पाने लगा था और गांव वालों की आंखों के प्रश्न चिन्ह प्रतिमा चाची की आंखों में जैसे शूल चुभो रहे थे। क्यों चाची, तुम्हारे खेतों की बालें तो पककर झड़ने भी लग गई, मगर अभी तक बटोरने की कोशिश नहीं की तुम्हारी बहुओं ने। अरे ईश्वर ने प्रतिमा चाची को ऐसा फला फूला कुटुंब दिया है तो थोड़ी बहुत बुद्धि भी दे रखी है। डांटने फटकारने से आजकल की बहुएं और ज्यादा कामचोर हो जाती हैं। घर में अलग कलह बढ़ता है। सो पिछले मंगलवार से ही प्रतिमा चाची ने चारों बहुओं को अपने मुख से ऐसे वचन दिए कि जो फसल 20-22 दिन में तिहाई भी नहीं सही गई थी, वही पिछले 7-8 दिनों में करीब करीब पूरी हाथ आ गई। सिर्फ कहीं कहीं अधपकी पौध छूट गई थी। गांव घरों के लोग चक्कर में आ गए कि कहाँ प्रतिमा चाची की फसल के खेतों में ही झड़ने की नौबत आई हुई और कहाँ का एक एक बाल बीनकर छत आंगन में पहुंच गई। गए मंगलवार की ही बात है, उत्तम प्रधान ने कलीदार चिल्लम में लगी पीतल की नली से लंबी नाक तक खींचा हुआ खमीरा तंबाकू का खुशबूदार धुआं बहुओं की ओर छोड़ दिया था। क्यों बहू, तुम लोगों ने अभी तक फसल पूरी नहीं बटोरी? जरा प्रतिमा भौजी का बहुओं का कामकाज भी देखो जाके कि कैसे बिजली के बटन जैसे चल रहे उनके हाथ पैर। हुआ चमत्कार यह था कि सवेरे सवेरे बैठक में एक कोने में लेटे लेटे ही प्रतिमा चाची ने सबसे छोटी बहू पार्वती को पास बुलाया। पार्वती बहू जरा इधर तो आ। मोती माँ उस समय रसोई घर में थी। देवकी अपने 2 महीने के बेटे विक्रम के कपड़े लत्ते धोने गई थी और भगवती पानी भरने। श्यामा कचहरी के काम में शहर चला गया था। पार्वती भगवती के लौटने की प्रतीक्षा कर रही थी। खेतों में जाने के लिए प्रतिमा चाची ने बुलाया तो क्या है सासू कहती पास पहुंची। प्रतिमा ने उसे अपने पास खींचकर उसका सिर अपने आंचल में ले लिया। बहू, कल सपने में मुझे ना मेरा सबसे छोटा सूरज दिखाई दिया। आज मंगलवार, आषाढ़ पलटन में भर्ती हुआ था। दो महीने हो गए, कलेजे में कुरकुराहट सी लगी रहती है। अभी तो मेरे सूरज की पूरी मूछ दाढ़ी भी नहीं फूटी थी। कल रात के सपने में भी मेरी छाती से सिर लगा लगा कर रो रहा था। हे राम, हे राम, तब से एक उदासी जैसी व्याप हो गई मुझे। खैर बहू, अब तो मेरे लिए सूरज छोरे की जगह तू ही जो ठहरी। वैसे भी तो आंचल से भारी हुई तू। क्यों बहू, कितने महीने पूरे हो गए? प्रश्न पूछते पूछते प्रतिमा चाची ने समीप ही रख के देवकी के बेटे के को झूलने में झुला दिया। पार्वती लजा गई। एक तो सूरज की सुधि से के संदर्भ ने उसके मन को व्याकुल कर दिया, दूसरे उसकी शूल सी चुभती रही है बात की आंचल दिन दिन भरपूर होता जा रहा है। फागुन या चेत में एक ठौर अलग बैठ जाना होगा, शर्म की बात तो है, मगर बालक तो आखिर होगा ही। और निर्मोही पलटन में भर्ती हो गया। पलटन से छुट्टी पर नहीं आया तो बालक के नामकरण की चौकी पर कौन बैठेगा? पार्वती की आंखें गीली हो आई। उसी समय प्रतिमा ने उसका मुंह ऊपर उठा दिया। अरे ये मोती जैसे क्यों बिखर रही है बाबली? तू तो भागवान है, इस घर की लक्ष्मी है। कुछ ही महीनों के बाद तेरा आंचल दूध पूत से भर जाएगा। मैं तेरे कोने में बैठते ही सूरज के नाम तार डलवा दूंगी कि तू वह फौरन आ जाए और आकर मेरी पोती के नामकरण पर चौके पर बैठे। तू क्या जानती बहू, मेरा बेटा बड़ा होशियार, देखना तू तेरे लिए ऐसे फैशनेदार कपड़े लाएगा कि जिठानियां देखती रह जाएंगी। अच्छा बहू, तू तो खेती में जाने की तैयारी कर रही होगी, कलेवा भी किया या नहीं? सवेरे सभी का ने एक साथ कलेवा किया था। कभी कभी उसमें कलेवे में रात की पकी रोटियां, कभी ताजी रोटियों के साथ कभी छाछ, कभी थोड़ा थोड़ा दूध और कभी सिर्फ नमक मिर्च। हाँ, घी दूध गुड़ चीनी जैसी चीजें अभी तक सास के ही हाथों से बढ़ती थी। घी दूध की अलमारी के पल्ले प्रतिमा के अलावा कोई नहीं उघाड़ता। पार्वती ने जिठानियों के साथ कलेवे की रोटी खा ली थी। प्रतिमा ने पूछा तो सासू के प्यार से गदराकर कलेवा तो कर लिया ईजा कहकर उसके पांव दबाने लगी। प्रतिमा ने सिर पर हाथ रख दिया। लाख बरस की उम्र हो जाए तेरी बहू, तू बड़ी सुलक्षणी है, देख लेना एक दिन भरपूर भंडार की मालकिन बनेगी। सच, तू तो हमारे कुटुंब की साक्षात लक्ष्मी है। क्या तेरा शील स्वभाव, क्या तेरे मुख का मीठा बोलना, मेरी छाती में तो सुख के अंडे जैसे लड़कने लग जाते हैं तुझे देखकर। सोने की नथ में चमक जैसी, लाखों में एक है रे तू बहू। अरे मेरी उम्र की भी काम काज करते करते लोगों को परखते परखते ही कटी। खेती किसानों के कामकाज में जो फुर्ती और बरकत तेरे हाथों में, वह तेरी जिठानियों में कहाँ। वैसे तो मेरे लिए पांच उंगलियां बराबर और तेरे लिए भी जिठानियां बड़ी ही ठहरी। उनका मान सम्मान तुझे करना ही हुआ, इसी में तेरी शोभा भी ठहरी। मगर पुरखे जो कह गए कि चाम से काम प्यारा, कोई गलत बात तो ना कही।
इतना कहने के बाद प्रतिमा ने समीप ही रखा दूध का गिलास उठाकर पार्वती को दिया और एक रोटी भी गुड़ की डली के साथ। कहा, बहू यह ले घूंट दूध पी ले, एक रोटी और खा ले, जिठानियों के साथ तो तुझे उनके बराबर ही कलेवा मिलता, मगर तेरी और उनकी बराबरी क्या? एक तो तेरा पति परदेश, औरों के समान पति का सुख नहीं, दूसरे तू जितनी मेहनत से कामकाज करती, अब एक ग्रास पेट में ठीक से नहीं जाता तो तेरे हाथ पैर कैसे चलेंगे? और जैसी तू इस समय है, ऐसे में तो औरत को दूनी खुराक चाहिए, तब कहीं आंचल का दूध बढ़ता। पार्वती सासू के प्यार से एकदम गदगद हो उठी और दूध रोटी खाकर सीधे खेतों की ओर चली गई थी। माँ जी भगवती दीदी अभी पानी भरने से ना लौटी, कहती थी खेतों में साथ साथ चलेंगी, मगर मैं बेकार इतनी देर तक घर में रुककर क्या करूंगी। भगवती दीदी को तुम लगा देना, उसका खेतों में पहुंचने तक तो मैं एक खेत की फसल भी काट लूंगी। थोड़ी ही देर के बाद जब भगवती पानी की गगरी लेकर लौटी, प्रतिमा ने उसे भी अपने पास बुलाकर छाती से लगा लिया। आ गई बहू पानी भर के, अभी अभी तो गई ही थी, पलक झपकते लौट आई। होने को तो मेरे लिए सभी बहुएं एक बराबर और सभी अपनी अपनी ताकत के अनुसार काम भी करती, मगर जो फुर्ती और बरकत तेरे काम काज में, वैसी फुर्ती अगर तेरी देवरानी और जिठानियों में भी होती तो आज मेरी खेती पककर खेतों में ना झड़ती। एक वह मोती माँ है, सबसे बड़ी जिठानी, और घर के छोटे मोटे काम में ही रह जाती। देव की बालक वाली बनी, उसका भी आधा दिन गुमूत पहुंचने में दूध पिलाने में निकल जाता। अरे बालक का मेरे ना हुए, आज तुम चार चार मौजूद हो, मैं तो अकेली घरनी थी, ना पीछे देवरानी ना आगे जिठानी। खेती इतनी की इतनी ठहरी, मगर मजाल जो कभी पक्की फसल की एक बाल भी बर्बाद हो जाए। और आज ये हालत की चार चार बटोरने वाली हैं, मगर मल्ली बखाली के उत्तम वरदान कह रहे हैं कि अन्न मिट्टी में मिल रहा है। अगर तू अकेली क्या करेगी बहू, जितनी मेहनत तू करती इतनी तो जो ये लोग करती तो कुछ और ही रगड़ ना होती। खैर तू ठीक ही कह रही है, जो अपनी ओर से कामकाज में रत्ती भर की कसर नहीं कर रही। जैसा तेरा शील स्वभाव है, जैसी मेहनत से तू काम काज करती, मेरा तो देख देख कर ही हंसने लगता है। इतना कहकर बड़े लाड़ से भगवती की खुली हुई लटों को गुथनी शुरू कर दी। तू तो हमारे कुटुंब की लक्ष्मी है रे बहू, तेरा मालिक भी तू जैसा ही कारोबारी, चार टके घर आएंगे, इसी लोभ से स्टोर में नौकरी करने लगा। बड़ा कुटुंब चलता भी है तुम्ही लोगों से, या तो पेड़ के पंछी बिलों के चूहों को अपनी घर गृहस्थी संभालने वाला ही ठहरे। इतना कहकर प्रतिमा ने अलमारी से दूध का गिलास निकाला था और गुड़ की डली वाली रोटी भी। भगवती को थमाते बोली, ले जल्दी जल्दी खा ले, अब सभी के लिए कहाँ से ले आऊं दूध गुड़, मगर तुझे एक गिलास भी ठीक नहीं मिले तो तेरी देह टूटती जाएगी। एक तो आंचल भारी ठहरी, तू उस पर खेती के कामकाज का रौला। खैर कामकाज का जहां तक सवाल है, जितनी मेहनत करो उतना शरीर चंगा। मैं तेरे सामने ही तो हूँ यहाँ, जब तक खेतों में दौड़ती फिरती थी उत्तम प्रधान कहा करते थे, प्रतिमा भौजी की जन्म कुंडली में चित्रगुप्त ने तिरसठी काट कर तैंतीस लिख दिया, और अब चार महीने से लाचार पड़ी हूँ, जो जरा तेरे लिए दूध का गिलास अलमारी से निकालने में ही पाँव दुख गया। और भगवती ने दूध रोटी निपटाकर प्रतिमा चाची का पाँव दबाना शुरू कर दिया। कहाँ पर दुखता है? इधर। जरा तेल के हाथ से मालिश कर दूं। प्रतिमा ने भगवती के सिर पर हाथ रख दिया। लाख बरस की उम्र हो जाए तेरी बहू, आंचल दूध से सुहाग सिंदूर से सदा भरपूर रहे, यही मुझ लाचार बुढ़िया की दुआ है। जैसी सेवा तू करती मेरी, ऐसी सेवा तो कोई बेटी अपनी माँ की भी नहीं करती होगी। तू तो इस कुटुंब की साक्षात भगवती हुई रे बहू। ले तूने जरा हाथ फिराया नहीं कि दुख जाने कहाँ को चला गया। उठ करके खूब इधर उधर घूमने को मन कर रहा है। अच्छा अब तू जा बहू, जाने को तो पार्वती तुझसे पहले खेतों में चली गई, मगर उसके हाथों में तेरी जैसी फुर्ती कहाँ। और भगवती सीधे खेतों में चली गई। उसने देखा पार्वती करीब आधा खेत निपटा चुकी थी। भगवती ने दुनी फुर्ती से बालों को बीनना शुरू कर दिया। उसका मन आज एकदम प्रफुल्लित था। जितना प्यार सासू मुझे करती हैं उतना तो किसी और बहू को नहीं। वह उल्लास में मायके का सीखा एक गुद गीत भी गुनगुनाती रही। इधर देवकी आराम से अपने कपड़े लत्ते धोकर लौटी। एक अकेला मेरा ही कारोबार थोड़ी ही है। देवकी भी कलेवा करके गई थी, घर लौटकर अब खेती में जाना था। सास का भरम तो रखना ही पड़ता है। एक तो बेचारी वैसे ही लाचार पड़ी है, शाम को पूछेंगी क्यों बहू आज कितने धान काटे, तो रूखा सूखा जवाब देने से तो पाप लगेगा और साथ में सासू का मन भी दुखेगा। हाँ इतना जरूर कि अब ज्यादा हाय तौबा होने से तो रही, धीरे धीरे सुविधा से जितना हो सकेगा उतना ही तो कर पाएगी। कपड़े नीचे बाड़े में सूखने डालकर देवकी आंगन में आई। आले में से दराती निकाली, फिर यह सोचकर अंदर की तरफ चली गई कि अब तो खेती में लौटने में जरा देर लगेगी, जाते जाते बच्चे को जरा दूर और पिला लूं, भूख लगती है तो छाती से दूध उतरने लगता है। बच्चे का झुलना अंदर प्रतिमा के पास ही रखा था। दिल्ली के पास पहुंची ही थी कि देवकी की सास की आवाज सुनाई पड़ी। प्रतिमा बड़ी बहू मोतीमा से कह रही थी, अरे तू तो साक्षात लक्ष्मी हुई इस कुटुंब की, सब जेठी है तू, एकदम तन मन लगा करके इस कुटुंब का कारोबार संभाल रही। अरे मेरा शामू भी बिल्कुल तुझ जैसा, और भाई तो काई दुकानदार में फंसा, कोई नौकरी में तो कोई पलटन में। मेरा सामू भी ऐसा ही करता तो खेती ना चौपट हो गई होती। अब इस साल पकी फसल बर्बाद हो रही, खेतों का अन्न खेतों में ही झड़ रहा, मगर तू अकेली का का करे। सवेरे के कलेवे से लेकर रात की रोटियां तक की तो रसोई तेरे ही सिर पर, घर के छोटे मोटे काम अलग से, फिर भी तू चैन से कहाँ बैठने वाली। तेरा स्वभाव तो मैं जानती, जहां जरा सी फुर्सत मिली नहीं तू खेतों में दिखाई देगी। अरे तू तो साक्षात अन्नपूर्णा बहू रही, तेरा हाथ लगाने की फसल को घर पहुंचते देर नहीं। देवकी ने एक कोने से झांक कर देखा तो गुस्से से तिलमिला उठी। उसे इतना तो साफ दिखाई पड़ गया कि प्रतिमा ने चुपके से मोती माँ को एक गिलास भरकर दूध दिया और गुड़ की डली के साथ एक रोटी।
देवकी ने सुना, सास लगभग कानों में फुसफुसा रहे होने के अंदाज में कह रही है, होने को मुझसे सब बहुएं एक है, मगर इतना दूध कहाँ होता है कि सब तक पहुंचे। और जहां तूने अपने हाथ पांव ढीले किए नहीं, देवरानियों ने भी पांव पसार देने की सोची। सब सब जेठी के ही कारोबार संभालने की फिक्र नहीं तो हम क्या करें, अपनी जान मारे। पार्वती और भगवती तो अभी वैसे ही लापरवाह हैं, घर गृहस्थी के कामों में ज्यादा मन नहीं लगता। देवकी है तो उसका भी नया नया छौना हुआ है, आधा दिन तो उसका गुमूत पहुंचने में, दूध पिलाने में बीत जाता है। देवकी से और ज्यादा नहीं सुना गया। सासू इतना फेर रखती है बड़ी बहू और उसमें तिरस्कार की वेदना से उसकी आंखों में आंसू भरा। कहीं मोती माँ बाहर आकर देख ना ले, इसलिए नीचे गोठ की ओर चल दी। थोड़ी ही देर में मोती माँ प्रतिमा के कमरे से निकलकर रसोई घर की ओर चली गई तो देवकी खेतों की ओर बढ़ने लगी, मगर बच्चे के रोने की आवाज सुनी तो लौट आई। दूध तो पिला ही दे, सासू तो उसे चुप भी नहीं कराएंगी। अंदर पहुंची तो देखा प्रतिमा ने बच्चे को अपनी गोद में रख लिया। देवकी को देखते ही बोली, इधर आ बहू, तुझे तो अपने बालक का मोह नहीं रहता, बस दिन भर काम में डूबी रहती है। देवकी ने समीप पहुंचकर बच्चे को गोद में लिया और दूध पिलाने लगी। प्रतिमा धीरे धीरे उठी, अलमारी खोली और दूध से लबालब भरा गिलास निकाला। गुड़ की डली और रोटी के साथ देवकी को देते प्यार से डांटती बोली, ले जरा अपने पेट में भी डाल कुछ, तू ही तो एक ग्रास नहीं खाएगी तो आंचल में दूध कहाँ से आएगा री। फिर देवकी के सिर पर प्यार से हाथ फिराती बोली, काम काज तो लगा ही रहता है बहू, मगर तू जरा अपनी देह और अपने बालक का मोह ना रखा कर। वैसे तो मैं तेरा शील स्वभाव अच्छी तरह जानती, तेरे जैसे छोटे छोटे बालकों वाली औरत तो खेती के कामकाज से दूर दूर भागती, मगर एक तू है अपने बालक को भी समय पर दूध नहीं पिला सकती। खैर बड़े कुटुंब का कारोबार तुझ जैसी बहुओं से ही तो चलता है बहू, क्या करूं तुझे आराम देती, मगर उधर खेतों में अन्न की फसल पककर झड़ने लगी और इधर मैं अपने हाथ पांव से लाचार पड़ी। सच कहती हूँ रे बहू, जितनी मेहनत और फुर्ती अपने बालक की चिंता किए बिना तू खेती बटोरने में लगी, अगर इतनी मेहनत पार्वती, भगवती और मोती माँ करती तो आज तक सारी फटल फसल ना कट चुकी होती। अब मेरा मुंह क्या देख रही है बहू, जल्दी से दूध रोटी खा ले, सबके लिए कहाँ से लाऊं, मगर तेरा तो ध्यान रखना ही पड़ेगा। एक तो बालक वाली ठहरी ठहरी, ऊपर से तू सिर पर पकी फसल बटोरने का धौंसा ले। तू तो मेरे बेटे की तरह हुई बावली, तुझ जैसी बहू ही तो घर गृहस्थी की शोभा होती है। मैं तो मैं तो बात काटते ही देवकी ने प्रतिमा की काकी के पांव पकड़ लिए। नहीं ईसा, घर गृहस्थी की शोभा मुझ जैसी बहू से नहीं, आप जैसी सासू से बड़ा करती। और शाम को घर की देली पर परम निश्चिंतता के साथ बैठी प्रतिमा काकी ने सभी बहुओं को सुनाते हुए कहा, अरे घर गृहस्थी की असली शोभा तो छत आंगन में इकट्ठी फसल से बढ़ती। इतना कहकर हाथ में थमी चिल्लम गुड़गुड़ाते हुए अब जब प्रतिमा ने एक उड़ती पंछी सा ठहका लगाया तो हंसी देली के समीप की सीढ़ियों पर से उतरती हुई सारे आंगन में फैल गई।